amendment to enable RBI in issues is digital currency मैं सिफ यह बोल के खत्म करना चाहते हूं क्या amendment होता है क्या बील आते क्या finance बील देश के बहुत सारे गरीबों के कुछ नहीं पता उनको पता करना भी नहीं है पारलामें में क्या discussion हो रहा है सिफ उनका यह question है petrol, diesel और जो हम लोगा gas cylinder वो कब कम होगा कैसे कम होगा सिफ कब का आंसार उनको चाहिए यह discussion यह सब कुछ नहीं चाहिए कुछ इसका मतलब नहीं है कुछ उनको लेना देना नहीं है सर सिफ यह पूछना है मिनिस्टर से जो भी दोश कॉंग्रेस को दो या बीजेपी कितना अच्छा करे उसमें हम लोग को कुछ लेना देना नहीं है हम लोग को भी यह question है कब यह कम होगा, कब, कब, कब Bank of India, the Reserve Bank of India Act 1934 is being amendment to enable RBI in issues its digital currency मैं सिफ यह बोल के खतम करना चाहते हूँ, क्या amendment होता है, क्या bill आते है, क्या finance bill देश के बहुत सारे गरीबों के कुछ नहीं पता, उनको पता करना भी नहीं है, पारला में में क्या discussion हो रहे है, सिफ उनका यह question है, petrol, diesel और जो हम लोग का gas cylinder वो कब कम होगा, कैसे कम होगा, सिफ कब का answer उनको चाहिए, यह discussion यह सब कुछ नहीं चाहिए, कुछ इसका मतलब नहीं है, कुछ उनको लेना देना नहीं है, सर सिफ यह पूछना है, मिनिस्टर से, जो भी दोष कॉंगरेस को दो, या बीजेपी कितना अच्छा करें, उसमें हम लोग को कुछ लेना देना देना है, हम लोग को भी यह question है, कब यह कम होगा, कब कब, कब, ठैंक ऑफ इंडिया, दरिजब बैंक ऑफ इंडिया आक्ट 1934, इस बिंग आमेंडमेंट तो एनबल RBI इन इशुज इस डिजिटल कारेंसी, मैं सिफ यह बोल के खतम करना चाहते हूं, क्या आमेंडमेंड होता है, क्या बील आते है, क्या फाइनस बील, देश के ब बेट्रोल, डीजेल, और जो हम लोगा गैस सिलिंदर, वो कब कम होगा, कैसे कम होगा, सिर्फ कब काई आंसार उनको चाहिए, यह डिसकर्शन, यह सब कुछ नहीं चाहिए, कुछ इसका मतलब नहीं है, कुछ उनको लेना दरना नहीं है, सर्चिफ यह पूछना है, मिनिसर से, जो भी दो आइच्छ काई रहा का राल्यका है, जो भी दो ओष कांगरेस को दो, यह डिसकर्शन, यह सब कुछ高़ नहीं है, कुछ उनको लेना दरना नहीं है, सर्चिफ यह पूछना है, मिनिस्टर से, जो भी दो तो कंग्रेस को दो यह बीजेल, खalter कम होगा, क कब, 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 thank you.